जो अपने एजुकेशनल यूट्यूब चैनल के लिए वीडियो बनाते हैं उनको ये समस्या आती है, या तो वैसे Teacher जो जूम मीट या गूगल मीट के थ्रू अपने स्टूडेंट को पढ़ाते हैं तो उनको ये समस्या आती है। वो समस्या कौन-कौन सी है और कैसे हम उसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल EdTech Mitra. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आप ये चाहते हैं कि ये जो हमारा Mouse cursor है इसके नीचे येलो सर्कल आ जाए। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा जो Mouse cursor है इसके नीचे कोई भी येलो सर्कल नहीं है। लेकिन दोस्तों हम लोग एक क्लिक में जो है Mouse cursor के नीचे येलो सर्कल लगा सकते हैं। मात्र सिंगल क्लिक में दोस्तों हम लोग Mouse cursor के नीचे येलो सर्कल लगा सकते हैं। वो कैसे, तो आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, ठीक है, और यहाँ पे एक कर्सर जैसा बना हुआ दिख रहा है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा, बस इतना करूंगा और इतना करते ही दोस्तों मेरे Mouse cursor के नीचे येलो सर्कल आ जाएगा। जब आपको माउस को हाईलाइट करना होगा तो आपको सिर्फ क्या करना है, यहाँ पे ये जो आइकन बना हुआ है यहाँ आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से आप Mouse cursor के नीचे से येलो सर्कल को हटा भी सकते हैं। और अगर आपको Mouse cursor के नीचे येलो सर्कल लगाना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे कर्सर को हाईलाइट भी कर सकते हैं। जब मुझे दोस्तों हिंदी टाइपिंग करनी होती है तो मैं क्या करता हूँ, विंडो की दबाता हूँ और स्पेस की दबाता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं विंडो की के साथ स्पेस की दबाता हूँ तो यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो मैं स्पेस की दबाऊंगा तो यहाँ पे गूगल इनपुट टूल आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं बड़े आराम से हिंदी टाइपिंग कर सकता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं लिखता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखा सकूँ। मैं बड़े, देखिए मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ और ये हिंदी में टाइपिंग हो रहा है। मैं बड़े आसानी से हिंदी टाइपिंग कर पा रहा हूँ। तो ये मैं कैसे कर पा रहा हूँ? अगर मुझे इंग्लिश टाइपिंग करना होगा तो मैं क्या करूँगा, विंडो के साथ स्पेस की दबाऊंगा तो यहाँ पे मेरा लैंग्वेज चेंज हो जाएगा, कीबोर्ड चेंज हो जाता है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे बड़े आराम से इंग्लिश में टाइपिंग कर सकता हूँ। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ, मैं बड़े आराम से इंग्लिश टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आता है स्क्रीन को कैसे जूम करें, ठीक है। स्क्रीन को जूम करने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे प्रेस करूंगा अल्ट के साथ टू, अल्ट के साथ टू प्रेस करूंगा तो दोस्तों मेरा Screen Zoom हो जाता है। और फिर दोस्तों मैं बड़े आराम से जो है स्क्रीन को जूम करके अपने ऑडियंस को अपना PPT या कुछ भी दिखा सकता हूँ। उसके बाद हम पीडीएफ के ऊपर कैसे लिख सकते हैं, जैसे कि ये मेरा पीडीएफ है, मुझे इसके ऊपर लिखना है तो ये मैं कैसे लिख सकता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं अल्ट के साथ वन प्रेस करूंगा, ठीक है, अल्ट के साथ वन प्रेस करूंगा तो यहाँ पे मेरा माउस जो है पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं बड़े आराम से जो है पीडीएफ के ऊपर लिख लिख करके अपने स्टूडेंट को पढ़ा सकता हूँ। देखिए अगर मुझे पावर पॉइंट में हिंदी टाइपिंग करना होता है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और उसके बाद मैं विंडो की के साथ स्पेस की प्रेस करता हूँ, ठीक है, और तब तक प्रेस करता हूँ जब तक यहाँ पे ये चीज़ें हिंदी सेलेक्ट ना हो जाए। और उसके बाद दोस्तों मुझे जो टाइप करनी होती है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना हुआ है और मैं इस प्रेजेंटेशन के थ्रू अपने स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, इस तरह से मैं अपने स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ। अब मुझे यहाँ पे लिखना है तो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल के साथ पी दबाऊंगा तो यहाँ पे मैं बड़े आराम से लिख सकता हूँ। लेकिन दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मेरा यहाँ पे जो माउस पॉइंटर है यानी कि पेन का जो पॉइंटर है वो डॉट जैसा दिख रहा है, लेकिन मुझे क्या करना है, इस डॉट के नीचे येलो सर्कल लगाना है। तो ये मैं कैसे लगा सकता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से पहले इसे मिनिमाइज करूँगा, ठीक है, और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं येलो सर्कल को ऑन करूँगा और उसके बाद दोस्तों मैं पावर पॉइंट में आऊँगा और उसके बाद दोस्तों मैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ऊपर पढ़ाना शुरू कर दूंगा, ठीक है। और ये जब दोस्तों मैं करूंगा, ठीक है, जब दोस्तों मैं इस तरह से अपने स्टूडेंट को पढ़ाना शुरू करूंगा <clears throat> उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पेन के नीचे येलो सर्कल आ गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पावर पॉइंट में जो है पेन के नीचे येलो सर्कल आ गया है, यानी कि मैं पेन को बहुत ही आराम से हाईलाइट कर पा रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें सिंगल क्लिक में होगा, लेकिन दोस्तों ये तभी होगा जब ये सारी चीज़ें आप सेटअप कर लेंगे। तो दोस्तों अभी जितनी चीज़ें मैंने करी है आपके सामने वो सारी चीज़ें हम कैसे कर सकते हैं, इनके लिए कौन सी सेटिंग करनी होती है वो दोस्तों अब हम लोग जानते हैं। तो ये सारी सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाना है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाना है, मेरे चैनल को ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद दोस्तों आपको मेरे चैनल पे इस तरह का जिप फाइल मिलेगा जिसका नाम दोस्तों मैंने रखा है the best software for teachers. तो आपको क्या करना है, इस जिप फाइल को डाउनलोड कर लेनी है। इस जिप फाइल को अपने लैपटॉप या पीसी में डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल का ऑप्शन आएगा, आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का विंडो आएगा, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको ओके कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ओके करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का फोल्डर मिलेगा, यानी कि जिस नाम से ये जिप फाइल है सेम नाम का दोस्तों आपके सामने एक फोल्डर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे डबल क्लिक करके इस फोल्डर को ओपन करना है। फिर दोस्तों आप इसके अंदर जा करके इस फोल्डर को ओपन कर लेंगे। यहाँ से दोस्तों मैं व्यू बढ़ा देता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो आपको सॉफ्टवेयर दिख रहा है जिसका नाम है गूगल इनपुट टूल, आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर को भी अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। जब दोस्तों आप इस गूगल इनपुट टूल को अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है, इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों आप इसे मिनिमाइज करेंगे। मिनिमाइज करने के बाद दोस्तों जब आप यहाँ टास्क बार पे देखेंगे तो यहाँ पे ये लैंग्वेज का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, ठीक है। आप यहाँ जब क्लिक करेंगे, ठीक है, जब आपके टास्क बार के ऊपर यहाँ पे इस तरह का लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा तो आपको समझना है कि आपका गूगल इनपुट टूल अच्छे से काम कर रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपने सिस्टम को रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एम एस वर्ड, एक्सेल या कुछ भी ओपन करना है। और ओपन करने के बाद दोस्तों जब आप यहाँ पे विंडो के साथ स्पेस की दबाएंगे तो यहाँ पे ये ऑप्शन आने लगेगा। जब आप विंडो के साथ स्पेस की दबाएंगे तो यहाँ पे ये लैंग्वेज सेलेक्ट का ऑप्शन आने लगेगा। और फिर दोस्तों आप यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करके अपनी मर्जी से अपने लैपटॉप या पीसी में चाहे तो हिंदी में चाहे तो आप इंग्लिश में टाइप कर पाएंगे। तो दोस्तों गूगल इनपुट टूल से आपका हिंदी टाइपिंग वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस वाले सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। जब दोस्तों आप इस सॉफ्टवेयर को अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे फाइल देखने को मिलेगा जिसका नाम रहेगा कर्सर हाईलाइट, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो फोल्डर आपको दिख रहा है स्टार्टअप फोल्डर, ठीक है, आप इस फोल्डर को यहाँ से कॉपी करेंगे, ठीक है। इस फोल्डर के अंदर दोस्तों आपको यही दोनों फाइल देखने को मिलेगा। तो दोस्तों या तो आप इन दोनों को कॉपी कर लीजिए या तो आप इस फोल्डर को यहाँ से कॉपी कर लीजिए, ठीक है। इस फोल्डर को ही कॉपी कर लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। इस फोल्डर को कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसे मिनिमाइज करना है। उसके बाद दोस्तों this PC पे डबल क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सी ड्राइव मिलेगा, आपको यहाँ डबल क्लिक करके यहाँ आकर के दोस्तों आपको क्या करना है, उस फोल्डर को पेस्ट कर देना है। करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इस फोल्डर के अंदर जाएंगे, स्टार्टअप फोल्डर जो अभी आपने पेस्ट किया है इसके अंदर जाएंगे। जब दोस्तों आप स्टार्टअप फोल्डर के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पे ये दोनों फाइल देखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, एक एक करके, ठीक है, आपको क्या करना है, एक एक करके इन दोनों फाइल का डेस्कटॉप के ऊपर शॉर्टकट क्रिएट कर लेना है।
ये करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेंड टू का ऑप्शन आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट। जब दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इतना करते ही दोस्तों डेस्कटॉप पे इसका शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों इसका शॉर्टकट डेस्कटॉप के ऊपर क्रिएट हो जाएगा। सेम इसी तरीके से दोस्तों आपको इसका शॉर्टकट डेस्कटॉप के ऊपर क्रिएट करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेंड टू ऑप्शन में आना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वही ऑप्शन आपको दिखेगा डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद इसे क्लोज कर देना है। ठीक है, जब दोस्तों आप इतना कर देते हैं तो आपके डेस्कटॉप के ऊपर ये दोनों शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, जब आप इतना कर देते हैं तो आपके डेस्कटॉप के ऊपर ये दोनों शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से इस फाइल को कट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ से इस फाइल को कट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, विंडो के साथ आर प्रेस करना है। विंडो के साथ आर प्रेस करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे रन कमांड में ये चीजें लिखनी है। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए। सेम यही दोस्तों आपको यहाँ पे रन कमांड में लिखना है। उसके बाद दोस्तों आपको ओके कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने जो है स्टार्टअप फोल्डर ओपन हो जाएगा। स्टार्टअप फोल्डर में आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है और इन दोनों को यहाँ पे पेस्ट कर देनी है। ठीक है, तो दोस्तों मेरा ऑलरेडी पेस्ट किया हुआ है इसलिए यहाँ पे रिप्लेस का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे मैं चेक टिक लगा करके यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे इसे पेस्ट कर देनी है। और इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी को रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, अल्ट के साथ आप F4 press करेंगे और यहाँ दोस्तों आपको ड्रॉप डाउन में जाना है और यहाँ पे रिस्टार्ट पे क्लिक करना है और ओके कर देना है। ठीक है, तो इस तरह से आप अपना सिस्टम रिस्टार्ट कर लेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों सारे ऑप्शन आपका इनेबल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आइकन पे क्लिक करना है, इसे कहते हैं एक्शन बटन, आपको यहाँ क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे ये दोनों चीजें आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है Mouse cursor हाईलाइटर वाला, आप इससे जो है Mouse cursor को हाईलाइट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये जो दूसरा वाला आइकन आपको दिख रहा है जूम इट का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको काफी सारी चीजें मिल जाएगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रीन को जूम करने के लिए यहाँ पे एक शॉर्टकट की असाइन कर देंगे। जैसे कि मैं जब अल्ट के साथ टू प्रेस करता हूँ तो मेरा Screen Zoom होता है। ऐसा क्यों होता है, जब मैं अल्ट के साथ टू प्रेस करता हूं तो मेरा Screen Zoom होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि मैंने यहाँ पे अल्ट के साथ टू प्रेस करके यहाँ पे शॉर्टकट असाइन कर दिया है। ठीक है, तो इसी तरह से आपको भी यहाँ पे शॉर्टकट की असाइन कर देना है। उसके बाद दोस्तों स्क्रीन पे लिखने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे एक शॉर्टकट की असाइन कर दिया है। मैंने तो दोस्तों अल्ट के साथ वन असाइन किया है, आपको जो पसंद हो, जो आपको इजी लगे वो दोस्तों आप यहाँ पे असाइन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे चेक टिक लगा देंगे और ओके कर देंगे। ठीक है, अब देखिए दोस्तों मैं आपको जो है स्क्रीन पे लिख करके दिखाता हूँ, ठीक है। और अब मैं आपको पीडीएफ के ऊपर लिख करके दिखाता हूँ। और लिखने के लिए दोस्तों मैंने वहाँ पे असाइन किया है अल्ट के साथ वन। जैसे ही दोस्तों मैं अल्ट के साथ वन प्रेस करूंगा तो यहाँ पे मेरा जो है माउस पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं बड़े आराम से पीडीएफ के ऊपर लिख लिख करके अपने स्टूडेंट को पढ़ा सकता हूँ। अगर दोस्तों आपको स्क्रीन पे Drow करना है, यानी कि आप अगर कोई ट्यूटोरियल वीडियो बना रहे हैं और स्क्रीन पे कोई चीज़ को हाईलाइट करना है तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, अल्ट के साथ आप वन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे माउस जो है पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कंट्रोल को दबा के रखना है, ठीक है, एक उंगली से आपको कंट्रोल को दबा के रखना है और फिर आप इस तरह से चीज़ों को हाईलाइट कर सकते हैं। आपको स्क्रीन को जूम करना है तो दोस्तों आप इसके लिए अल्ट के साथ टू प्रेस करेंगे तो यहाँ पे Screen Zoom हो जाएगी, ठीक है। तो फिर दोस्तों आप अल्ट के साथ टू प्रेस करेंगे तो जूम आउट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे मुझे स्क्रीन को जूम करना है तो यहाँ पे मैं पहले Mouse cursor को रखूंगा और जब मुझे जूम करना होगा तो मैं अल्ट के साथ टू प्रेस करूंगा तो यहाँ पे Screen Zoom हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीजें कर सकते हैं। यानी कि आपको पहले क्या करना है, इस जिप फाइल को डाउनलोड करना है, इसे एक्सट्रैक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आप इस फोल्डर के अंदर जाएंगे और इस फोल्डर के अंदर जाने के बाद दोस्तों आपको एक फोल्डर मिलेगा, फिर आप इसके अंदर जाएंगे। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले तो आपको गूगल इनपुट टूल इंस्टॉल कर लेना है, जिससे आप हिंदी इंग्लिश जिसमें मर्जी हो उसमें आप बड़े आराम से टाइप कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऑटो हॉटकीज सेटअप फाइल को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे इंस्टॉल कर लेंगे। तो दोस्तों आपको ये फाइल मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस फोल्डर को यहाँ से कॉपी करनी है। कॉपी करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, this PC में जाएंगे और यहाँ से सी ड्राइव में जा करके यहाँ पे इस फोल्डर को पेस्ट कर देंगे, ठीक है। जब दोस्तों उस फोल्डर को पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको एक फोल्डर दिखेगा, स्टार्टअप फोल्डर। उसके बाद दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये दो फाइलें आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, एक एक करके इन दोनों का शॉर्टकट क्रिएट कर लेंगे। इसके लिए आप इस पर राइट क्लिक करेंगे, सेंड टू में जाएंगे और डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक करके इसका शॉर्टकट डेस्कटॉप पे बना लेंगे। फिर दोस्तों आप इस पर राइट क्लिक करेंगे, सेंड टू में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसका शॉर्टकट डेस्कटॉप के ऊपर बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों दो शॉर्टकट आइकन आपको यहाँ पे दिख जाएगा। फिर दोस्तों आप दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, विंडो के साथ आर प्रेस करके रन कमांड ओपन करेंगे। रन कमांड में दोस्तों आपको ये चीजें लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपको ओके कर देनी है। उसके बाद दोस्तों जो फोल्डर आपको दिखेगा उसमें आपको क्या करना है, उन दोनों फाइल को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, कंप्यूटर को रिस्टार्ट करेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका सेटिंग कंप्लीट हो जाता है। सेटिंग कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पे एक्शन आइकन बटन पे दोस्तों ये दोनों चीजें आपको मिल जाएगी, यानी कि Mouse cursor को हाईलाइट करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा और यहाँ पे दोस्तों जूम it tool भी मिल जाएगा और जिसकी मदद से दोस्तों आप स्क्रीन पे लिख सकते हैं, ठीक है।
तो इसके लिए दोस्तों आपको बार-बार कुछ करना नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट टाइम से दोस्तों जैसे ही दोस्तों आप कंप्यूटर को स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपके Mouse cursor के नीचे येलो सर्कल आ गया है, यानी कि उसे आपको हाईलाइट करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑटोमेटिक आपका Mouse cursor के नीचे येलो सर्कल आ जाएगा। अगर आपको ये चीज़ें नहीं चाहिए तो दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ क्लिक करके यहाँ से इसे हटा सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो यहाँ से आप इसे ला सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रीन पे लिखने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप यहाँ क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे कुछ करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। जब जब दोस्तों आप अल्ट के साथ वन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे माउस पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप चाहें तो पीडीएफ के ऊपर, PPT के ऊपर, जहाँ मर्जी हो वहाँ आप अपने स्क्रीन पे Drow कर पाएंगे। ट्यूटोरियल वीडियो बनाते हैं तो दोस्तों आप ट्यूटोरियल वीडियो बनाने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो यहाँ पे माउस को पेन बनाना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कंट्रोल को दबा के रखना है और फिर दोस्तों आप जिस चीज़ को हाईलाइट करना चाहते हैं उस चीज़ को आप इस तरह से हाईलाइट कर पाएंगे। तो ये था दोस्तों हमारा कंप्लीट ट्यूटोरियल। आई होप दोस्तों कि आज की इस वीडियो में जो चीज़ें मैंने आपको बताया है, समझाया है, सिखाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर EdTech Mitra चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो बस दोस्तों मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।